हेलो गाइस आप लोग बहुत टाइम से बोल रहे थे कि व्लॉग बनाओ व्लॉग बनाओ तो मैंने का आज मैं व्लॉग बनाई देती हूँ पर यह मेरा पहला व्लॉग है तो कुछ गल्ती वगेरा हो तो सब्सक्राज बनाओ देखनेशल को आगे व्लॉग देखने तो इस व्लॉग को लाइक करना तो चलो favorites हम लोग घूमने जा रहे हैं पंड़ फाल तो हम लोग जब भी घूमने जातेना चार लोग घूमने ड्राइवर की सीट पकी रहती है आफ्ताप की उसके बगल में जो कैमरा पकड़े है वो होता है दे बुलाओ में आप लोग को दिखा देती हूँ है यह और पीछे बैठते हैं हम लोग मतलब मैं और अभी शेक उर्फ भाव तो जो भी लोग मराठी होंगे वो समझ गया होंगे कि भाव का क्या मतलब होता और जो समझ गया है कॉमेंट करके जरूर बताना तो चलिए हम लोग चलते हैं तो जहांसी से पांड़ा फॉल का डिस्टेंस अप्रॉक्सिमेटली वनेटी नाइन किलो मीटर्स का है और वहां ट्रेन नहीं चलती तो मैं सजेस्ट करूंगी कि आप अपने ही विकल से जाओ तो आपको जादा कन्वीनेंट पड़ेगा जहांसी से जैसे ही आप चलोगे तो आपको इतनी सारी शॉप्स मिलेंगी ना भजिये की और वहां के सारे भजियों का टेस्स सेम और बहुती ओसम होता है तो भजिये ज़रूर ट्राइ करना लो हम पांडा फॉल आ भी गए और पांडा फॉल से में गेट का जो डिस्टेंस है वो 600 मीटर्स है और अगर आप अपना फोर वीलर कार लेके जाते हो तो आपको 300 रुपीज का टिकेट लगेगा प्लस 75 रुपीज लगेगा आपको एक गाइड दिया जाएगा उसका जो की कंपलसर ही है ऑप्शनल बिल्कुल भी नहीं है तो आपको गाइड करना ही पड़ेगा अगर आप अपने थोड़े से पैसे बचाना चाते हो तो आप कार को बाहर पाक करके और वाक करके भी अंदर जा सकते हो यह पेड गोंद का पेड है जो गोंद खाई जाती है उसका और जो गाइड थे वो बता रहे थे कि यह रात में बहुत ही जादा चमकता है बिल्कुल एक गोस्ट की तरह है रेडियम की तरह है इसलिए इसको गोस्ट रीक आ जाता है पान्डफ ऑल के चारों तरफ एक्चुली पत्थरी पत्थर हैं और पानी भी जो बहरा है वो पत्थरों के बीच में से बहरा है पान्डफ ऑल इसलिए famous है क्योंकि बताये जाता है कि पान्डफ जो थे अफ्थुदी देख सके यहां पर थोड़ा थोड़ा यह पानी गिर रहा है यह लाइम रॉक्स है उससे गिरता है क्योंकि लाइम रॉक्स पानी एब्सॉर्ब कर लेते हैं और पेडों की रूट से होते हो यह पानी बहता है इसको लव वाटर भी कहते हैं कहते हैं इसको पीने से प्यार बढ़ता है प आरो के पानी से भी जाद अच्छा टेस्ट कर रहा था यह गुफाएं हैं जहां पर पांडव्स रुके थे यह बाहर का पाट है गुफा का जो आप देख सकते हो और यह पाट है अंदर पर यहां पर जाना अलाउड नहीं था क्योंकि बारिश की वज़े से इसमें पानी बढ़ चुका था तो और कुछ दिख भी निरा था अलाउड होता तो भी मैंने जाती इतने अंदेरे में हमें गाइड ने बताई कि जो केव्स बनी होई हैं यह रॉक्स को कटिंग करके बनाई गई हैं कुछ भी आर्टिफिशल नहीं है इनमे यहां पर जो स्टेर्स हैं हम उनसे उपर चड़ें और यहां पर क्या है कि मंदिर बने हुए हैं पांड़फ्स के मंदिर हैं और शंकरपकॉन के भी मंदिर हैं तो वहां पर हमने दर्शन कियें कि अपर कि एंड़ नहीं है तो यह था मेरा फर्स व्लोग आइनो मैं थोड़ी नर्वस इसमें लग रही होंगे आपको क्योंकि यार फर्स टाइम तो सभी नर्वस होते हैं लेकिन अगर आप चाते हो कि मैं और व्लोक्स लाओं तो मुझे कॉमेंट करके बताना मेरी वीडियो को लाइक करना शेर करना चैनल को सब्सक्राइब करना तो मैं मिलती हूँ अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और बाई बाई